जैसा कि आप सबको बताया गया था कि जो ये तीन डायग्राम हैं, मेष से लेकर कर्क तक, सिंह से लेकर वृश्चिक तक तथा धनु से लेकर मीन तक, इनका उपयोग किस प्रकार किया जाता है। यदि मान लें किसी कुंडली में कोई ग्रह किसी राशि में कितने डिग्री पर है तो उसका नक्षत्र स्वामी कौन सा ग्रह बनता है ये हम देख सकते हैं। आइए इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताता हूं। यदि मान लें सूर्य वृष राशि में पाँच डिग्री तिरपन कला यानी कि फाइव डिग्री फिफ्टी थ्री कला पर हो तो उसका नक्षत्र स्वामी कौन सा ग्रह होगा? तो सूर्य वृष राशि में पाँच डिग्री तिरपन, सबसे पहले हम वृष राशि देखेंगे कहाँ है। आप स्क्रीन पर देखें तो यहां पर आप वृष राशि देखेंगे। अब सूर्य जो है वो वृष राशि में पाँच डिग्री तिरपन पर है, तो यहां पर देखें वृष राशि में सबसे पहला हिस्सा है जीरो डिग्री से दस डिग्री, दूसरा हिस्सा है दस डिग्री से तेईस डिग्री बीस और तीसरा हिस्सा है तेईस डिग्री बीस से तीस डिग्री। तो सूर्य है पाँच डिग्री तिरपन पर जो इस हिस्से में आ रहा है। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि सूर्य जो है वो कृतिका नक्षत्र में है, जिसका स्वामी स्वयं सूर्य ही है। तो यहां पर हम ये कह सकते हैं सूर्य वृष राशि में पाँच डिग्री तिरपन पर कृतिका नक्षत्र में है, यानी कि अपने ही नक्षत्र में है। सूर्य अपने ही नक्षत्र में स्थित है, इस प्रकार से हम कह सकते हैं। अब मान लीजिए कि मंगल मेष राशि में तीन डिग्री उनसठ कला पर है, यानी कि मंगल मेष राशि में थ्री डिग्री फिफ्टी नाइन कला पर है, तो इस टेबल में देखकर कि वो कहाँ पर स्थित है, उसका नक्षत्र कौन सा है तथा उसका नक्षत्र स्वामी कौन बना है, यानी कि मंगल किस नक्षत्र में स्थित है, ये हम देख सकते हैं। तो मान लीजिए मंगल मेष राशि में थ्री डिग्री फिफ्टी नाइन कला पर है, तो अब यहाँ स्क्रीन पर देखें कि मेष राशि ये रही। अब मेष राशि का पहला हिस्सा है जीरो जीरो डिग्री से तेरह डिग्री बीस, दूसरा हिस्सा है तेरह डिग्री बीस से छब्बीस डिग्री चालीस, तीसरा हिस्सा है छब्बीस डिग्री चालीस से तीस डिग्री। तो मंगल मेष राशि में थ्री थ्री डिग्री फिफ्टी नाइन कला पर है, तो वो हिस्सा इस जीरो जीरो डिग्री से तेरह डिग्री बीच के आ जाता है।
क्योंकि थ्री डिग्री ज़ीरो ज़ीरो डिग्री से तेरह डिग्री बीस के बीच में थ्री आएगा। तो यहाँ पर मंगल स्थित है मेष राशि में, यानी कि अश्वनी नक्षत्र में तथा नक्षत्र स्वामी केतु। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि मंगल जो है मेष राशि में थ्री डिग्री फिफ्टी नाइन कला पर है, अश्वनी नक्षत्र में है तथा केतु नक्षत्र स्वामी है। दूसरे शब्दों में मंगल केतु के नक्षत्र में स्थित है, इस प्रकार कह सकते हैं, या मंगल का नक्षत्र स्वामी केतु बना है, इस प्रकार कह सकते हैं। अब आगे देखें, बुध यदि वृष राशि में 26 डिग्री 9 कला पर हो तो उसका नक्षत्र स्वामी कौन बनेगा तथा नक्षत्र कौन सा होगा? बुध वृष राशि में 26 डिग्री 9 पर। अब यदि आप देखें 26 डिग्री 9 वृष राशि ये रही और 26 डिग्री 9 23 डिग्री 20 से 30 डिग्री का हिस्सा ये रहा, यानी कि 26 डिग्री यहाँ 23 डिग्री 20 से 30 डिग्री के बीच में आ जाता है। तो जो बुध है वृष राशि में 26 डिग्री 9 पर, तो यानी कि वो मृगशिरा नक्षत्र में हुआ तथा स्वामी मंगल। इस प्रकार से हम देख सकते हैं और कह सकते हैं कि बुध वृष राशि में 26 डिग्री 9 पर है तो वो मृगशिरा नक्षत्र में है तथा उसका नक्षत्र स्वामी मंगल है। दूसरे शब्दों में बुध जो है वो मंगल के नक्षत्र में स्थित है या बुध का नक्षत्र स्वामी मंगल है। अब मान लीजिए चंद्रमा जो है वो कन्या राशि में पाँच डिग्री अठावन कला पर है, फाइव डिग्री फिफ्टी एट कला पर है चंद्रमा कन्या राशि में, तो उसका वो कौन से नक्षत्र में तथा उसका नक्षत्र स्वामी कौन होगा? तो देखें कि कन्या राशि ये रही और पाँच डिग्री अठावन कला इस हिस्से में आएगा, तो चंद्रमा कन्या राशि में पाँच डिग्री अठावन पर, यानी कि वो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में और स्वामी सूर्य। तो हम कह सकते हैं कि चंद्रमा जो है कन्या राशि में पाँच डिग्री अठावन पर यदि है तो वो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में है जिसका स्वामी सूर्य है। दूसरे शब्दों में हम कहेंगे कि चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में है या सूर्य चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी बना है। इस प्रकार से इसको समझें।
अब मान लीजिए शनि कुंभ राशि में सतारह डिग्री अड़तालीस कला पर है, सेवनटीन डिग्री फोर्टी एट कला पर है, तो उसका नक्षत्र स्वामी कौन होगा? यदि आप देखें तो कुंभ राशि ये रही और शनि कुंभ राशि में सतारह डिग्री फोर्टी एट, तो आप कुंभ के तीन हिस्से हैं, जीरो जीरो डिग्री से छः डिग्री चालीस, छः डिग्री चालीस से बीस डिग्री और बीस डिग्री से तीस डिग्री। तो हमारा जो प्रश्न है कि शनि कुंभ राशि में सतारह डिग्री फोर्टी एट, तो सतारह डिग्री फोर्टी एट कहाँ पर आ रहा है? यहाँ पर आ रहा है। छः डिग्री चालीस से बीस डिग्री के बीच में सतारह डिग्री आ जाता है। तो यानी कि शनि कुंभ राशि में राहु के नक्षत्र में स्थित है तथा शतभिषा नक्षत्र है। तो हम कह सकते हैं कि शनि राहु के नक्षत्र में स्थित है या राहु शनि का नक्षत्र स्वामी बना है। मान लीजिए कोई ग्रह, जैसे मान लीजिए गुरु मीन राशि में तीन डिग्री का है, तो वो किस नक्षत्र में और उसका नक्षत्र स्वामी कौन होगा? यदि आप देखें तो मीन राशि ये रही और गुरु तीन डिग्री पर, पहला हिस्सा जीरो जीरो डिग्री से तीन डिग्री बीस, दूसरा हिस्सा तीन डिग्री बीस से सोलह डिग्री चालीस, तीसरा हिस्सा सोलह डिग्री चालीस से तीस डिग्री। तो यानी कि गुरु तीन डिग्री पर इस हिस्से में आ गया, क्योंकि जीरो जीरो डिग्री से तीन डिग्री बीस है तो तीन डिग्री इसी हिस्से के बीच में आएगा, यानी कि गुरु पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में है, अपने ही नक्षत्र में स्थित है। गुरु स्वयं का नक्षत्र स्वामी बन गया, यानी गुरु अपने ही नक्षत्र में स्थित है। इस प्रकार से इस टेबल में हम आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने तीन टेबल दिए हैं। आगे अब जब हम हाथ से पंचांग को समझेंगे, आप जानते हैं कि हम हाथ के द्वारा पंचांग की स्थिति यानी सूर्य की स्थिति देख सकते हैं, सभी ग्रहों की स्थिति देख सकते हैं। ये आपको मैं आगे करवाऊंगा और उसका जो टेबल बनेगा सिर्फ एक सिंगल छोटा टेबल बनेगा। कोई भी ग्रह किसी भी नक्षत्र में हो, आप उस टेबल से आसानी से देख सकते हैं कि वो किसी राशि में कितने डिग्री पर है, तो किस ग्रह के नक्षत्र में होगा। तो आगे के लेसन के लिए आप इंतजार करें। अभी तक के लिए धन्यवाद।